Class 11 chapter number 15 linear inequation RD Sharma exercise 15.3 का क्वेश्चन नंबर 7 है। To receive to receive grade A, grade A in a course one must obtain average of 90 marks more than in 5 papers. ठीक है, मतलब क्या, बोल क्या रहा है कि किसी को भी ग्रेड ए मतलब ए ग्रेड लेने के लिए कोर्स में उसे एवरेज जो होना, एवरेज जो होगा वो 90 मार्क्स या 90 से ज़्यादा होगा 5 पेपर्स में। ठीक है, अगर 5 पेपर्स में उसके एवरेज के मार्क्स 90 या 90 से ज़्यादा आ गए तो उसे ग्रेड ए मिल जाएगा। ठीक है, ईच ऑफ 100 मार्क्स, जबकि हर पेपर 100 मार्क्स, 100 मार्क्स होगा। ठीक है, इफ शिखा स्कोर्ड, जो शिखा है उसने स्कोर करा इन फर्स्ट 4 पेपर्स, उसने फर्स्ट 4 पेपर्स में कुछ ऐसे स्कोर करा, मतलब जैसे एक पेपर में उसने 87 स्कोर करा, दूसरे पेपर में उसने 95 स्कोर करा, तीसरे में 92 स्कोर करा और चौथे में 94 करा। ठीक है, टोटल 5 पेपर्स होते हैं, तो एक, एक पेपर और होगा। ठीक है, in 4 papers find the minimum marks that must score in the last paper to grade, to get a grade A in the course. तो हमको बताना है कि ये लास्ट पेपर में उसे कितना स्कोर करना पड़ेगा कि उसका जो, उसे जो है ना वो ग्रेड ए मिल जाए, मतलब ग्रेड ए मिल जाए। तो ग्रेड ए मिलने के लिए एवरेज क्या होना चाहिए, एवरेज 90 मार्क्स होना चाहिए, पाँच मतलब 5 पेपर्स का जो एवरेज होगा वो 90 मार्क्स होना चाहिए। अगर 90 मार्क्स हमको एवरेज में मिल जाएंगे तो जो होगा वो ग्रेड ए हो जाएगा। ठीक है, यही क्वेश्चन बोल रहा है। तो हम सपोज कर लेते हैं कि हम शिखा को जो है वो एक्स मार्क्स ऑब्टेन हुए हैं फिफ्थ पेपर में। ठीक है, तो हम यहाँ लिख लेंगे let X be the marks, S X be the marks obtained by, obtained by Shikha, obtained by Shikha in fifth paper, ठीक है। यही एवरेज के एवरेज ग्रेड ए ऑब्टेन करने के लिए एवरेज क्या होना चाहिए, एवरेज ग्रेटर देन, देखिए 90, देखिए 90 मार्क्स और मोर देन, मतलब मोर, मतलब 90 या 90 से ज़्यादा भी होगा तो चलेगा। तो हम इसको क्या लिख देंगे, ग्रेटर देन इक्वल टू, ठीक है। अब एवरेज कैसे निकालते हैं, sum of observation upon number of observation. तो इनका सम करो, 87 plus 95 plus 92 plus 94 plus x upon ये कितने हैं, तो 1 2 3 4 5, 5 है तो 5 लिख दो, ग्रेटर देन इक्वल टू 9, ठीक है। तो आप इस 5 को इधर मल्टीप्लाई करो तो 87 plus 95 plus 92 plus 94 plus x greater than equal to 90 into 5, ठीक है। तो अब देखो इनका सम क्या हो जाएगा, 4 दो छः पाँच ग्यारह, देखो 4 4 2 6 6 5 11 11 7 11 18, तो 18 का 8 और 9 9 18, 18 27 20, ये 36 हो जाएगा। 368 plus x greater than equal to 90 into five four fifty, ठीक है। इसको आप इधर शिफ्ट करो, ये हो जाएगा x greater than equal to four fifty minus three sixty eight, ठीक है। ये आपका 82 हो जाएगा, हम्म, ठीक है। तो हमको क्या पूछा था, मिनिमम मार्क्स, हमसे क्या पूछा था, मिनिमम मार्क्स, मतलब कम से कम। तो आप देखो ये क्या बोल रहा है, 82 से आगे, 82 या फिर 82 से आगे 100 नंबर, ठीक है। तो मिनिमम क्या है, मिनिमम हमको 82, मिनिमम क्या है 82।
तो हम इसको चाहे तो ऐसा भी लिख सकते हैं, एक्स जो होगा 80 और 100 के बीच में ही मार्क्स तो 100 से ज़्यादा तो ऑब्टेन होंगे नहीं, तो इसलिए हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। और मिनिमम मार्क्स क्या हो जाएगा, मिनिमम मार्क्स 82। देखिए ये होता है मिनिमम और ये वाला होता है मैक्सिमम, ठीक है, तो ये मिनिमम आ जाएगा, ठीक है। अब देख लो एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 है, a company manufactures cassettes and its cost and revenue function for a week are इतना है, ठीक है, respectively, where X is the number of cassettes produced and sold in a week, how many cassettes must be sold for the company to realise a profit. देखिए प्रॉफिट होने के लिए क्या होना चाहिए, जैसे आप ऐसे समझो कि ये कैसेट्स है, ये कैसेट्स है, ठीक है, आपको इसको बनाने का कॉस्ट पड़ा रुपीज़ ट्वेंटी, ठीक है, बनाने का कॉस्ट पड़ा रुपीज़ ट्वेंटी, ठीक है, और आपने इसको सेल करा रुपीज़ एटीन में, तो अब बताओ यहाँ पे प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे लॉस हुआ, क्योंकि आपने बनाया इसे ट्वेंटी रुपीज़ में और आपने इसे सेल कर दिया एटीन रुपीज़, मतलब आपको टू रुपीज़ का लॉस हुआ है, ठीक है, टू रुपीज़ का लॉस हुआ, ठीक है, तो ये लॉस है। तो प्रॉफिट के लिए क्या होना चाहिए? प्रॉफिट के लिए होना चाहिए कि आप अगर इसे ट्वेंटी में बनाए हो तो इसे ट्वेंटी फाइव में बेच, प्रॉफिट के लिए ऐसे ही होना चाहिए। मतलब आपने देखिए, मतलब इसका कॉस्ट, अगर इसको मेकिंग कॉस्ट जो है, मेकिंग कॉस्ट अगर रुपीज़ ट्वेंटी है और सेलिंग प्राइस इसका रुपीज़ ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो हम बोलेंगे प्रॉफिट हो गया, ठीक है। तो बेसिकली जो कॉस्ट है ना वो ये वाला कॉस्ट है, मतलब क्या बोल रहा है कि बनाने का जो कॉस्ट है वो कुछ इतना है, एंड रेवेन्यू, रेवेन्यू का मतलब है कि उसे कितना में सेल करा, ठीक है। तो प्रॉफिट के लिए क्या होना चाहिए, देखिए प्रॉफिट के, के, प्रॉफिट का एक फॉर्मूला होता है, उम, क्या होता है, हाँ, रेवेन्यू माइनस कॉस्ट, ठीक है, रेवेन्यू माइनस कॉस्ट, ठीक है। अब हमको प्रॉफिट तो होना है, यहाँ पे बोला है कि आप बताओ कि कितने कैसेट्स बेचोगे कि आपको प्रॉफिट होगा, तो प्रॉफिट होगा तो मतलब पॉजिटिव होगा। देखो आप रेवेन्यू को कॉस्ट, कॉस्ट में से माइनस करोगे तो ये वाला चीज़ जो है वो पॉजिटिव आना चाहिए। अगर ये वाला चीज़ पॉजिटिव आएगा तभी तो प्रॉफिट होगा। जैसे आप यहाँ पे देखो, आप इनको माइनस करो, देखिए selling price minus cost price, ठीक है, S P minus C P, यही प्रॉफिट होता है, यही तो प्रॉफिट होता है। तो यहाँ पे जनरली एस पी को ही रेवेन्यू बोला है, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस है ट्वेंटी फाइव और कॉस्ट प्राइस है ट्वेंटी, तो ये फाइव, तो ये पॉजिटिव आया तो प्रॉफिट हुआ। अगर आप इसी तरह से आप S P minus C P निकालते हो यहाँ के लिए, तो ये क्या आएगा, एटीन माइनस ट्वेंटी, तो आप देखो माइनस टू आ गया, प्रॉफिट नेगेटिव आया। तो प्रॉफिट नेगेटिव आया मतलब आपको लॉस हुआ है, और प्रॉफिट पॉजिटिव आया मतलब प्रॉफिट हुआ है। तो जनरली होना क्या चाहिए, प्रॉफिट जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए, ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए। देखिए अब हम इक्वल टू इसलिए नहीं लगाए क्योंकि अगर हम इक्वल टू लगा देंगे तो प्रॉफिट ज़ीरो हो जाएगा, तो फिर भी तो प्रॉफिट नहीं ही हुआ ना। अगर प्रॉफिट ज़ीरो मतलब प्रॉफिट आपको नहीं हुआ है, लॉस भी नहीं हुआ है लेकिन प्रॉफिट भी नहीं हुई है, ठीक है। तो इसलिए हम ग्रेट यहाँ पे इक्वल टू का साइन नहीं लगाएंगे। तो आप यहाँ पे ये वाला लग दो, revenue minus cost greater than zero. आप इस कॉस्ट को इधर शिफ्ट करो तो revenue is greater than cost. Cost का स्पेलिंग गलत लग रहा है, ठीक है। अब देखो रेवेन्यू के लिए फ़ंक्शन क्या दे रखा है, टू एक्स, तो ये हो जाएगा टू एक्स, और कॉस्ट के लिए ये फंक्शन है, ठीक है। क्या है, three hundred plus three by two x, इस, इस, इसको इधर शिफ्ट करो आप, two x minus three by two x greater than three hundred. तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि let X number of cassettes must be, मतलब number, let X number of cassette should be sold, ठीक है। अब इसको इधर मल्टीप्लाई एलसीएम लो आप, ये हो जाएगा फोर एक्स और ये इधर माइनस थ्री एक्स अपॉन में two greater than three hundred. आप इस टू को इधर मल्टीप्लाई करो, यहाँ four x minus three x ये हो जाएगा टू इंटू थ्री हंड्रेड, तो x greater than six hundred. तो आपको प्रॉफिट करने के लिए क्या हो, क्या करना होगा, मोर देन, देखिए ग्रेटर देन का मतलब है more than, more than six hundred cassettes should be sold by the company, by the company to realize the profit, ठीक है। कम से कम 600 कैसेट सोल्ड करने होंगे प्रॉफिट करने के लिए। अब देख लो एक बार, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 9 है, the longest side of a triangle is 3 times the shortest side and third side is two, 2 centimeter shorter than the longest side. If the perimeter of triangle at least 61 centimeter, find the minimum length of the shortest side. ठीक है, तो हमको यहाँ पे शॉर्टेस्ट साइड की लेंथ बतानी है। ठीक है, तो हमको क्या करना है, आप पहले एक ट्रायंगल बनाओ, सपोज कर लो कि ये वाला ट्रायंगल है। ठीक है, तो हम पहले लेट कर लेते हैं, let x be the length of the shortest side, क्योंकि हमको शॉर्टेस्ट साइड की लेंथ बतानी इसलिए हम इसे एक्स ले लेते हैं। Let x be the length of, be the length of the shortest, ठीक है, अब देखो, आप क्वेश्चन पढ़ो आराम से। आप इसको मान लो कि ये आपका लॉन्गेस्ट साइड है, इसे हम मान रहे हैं कि ये जो है वो लॉन्गेस्ट साइड है। ठीक है, ये आपका लॉन्गेस्ट साइड है, इसे आप सपोज कर लो कि ये आपका शॉर्टेस्ट साइड है और ये कोई साइड है अदर देन दिस, तो थर्ड साइड बोल लेते हैं, थर्ड। ठीक है, अब आप देखो क्या बोल रहे हैं, the longest side of a triangle is 3 times the shortest side. तो longest side is, the longest side of a triangle, longest side is, is का मतलब equal to 3 times, 3 times the shortest side, 3 times the shortest side. आपका शॉर्टेस्ट साइड क्या है, एक्स है, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स। देखिए शॉर्टेस्ट साइड एक्स है, तो ये वाला बोला है कि जो लॉन्गेस्ट साइड है वो 3 टाइम्स है शॉर्टेस्ट साइड का, तो शॉर्टेस्ट साइड का 3 टाइम्स कर दी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब नेक्स्ट लाइन आप पढ़ो, and third side is 2 centimetre shorter than the longest side.
मतलब अगर ये एक्स सेंटीमीटर है, ये थ्री एक्स सेंटीमीटर है, तो बोल क्या रहा है कि जो शॉर्टेस्ट साइड है ना वो टू सेंटीमीटर शॉर्टर है, किससे, तो बड़ा वाला से। हम थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि चलिए शॉर्टेस्ट साइड है दो सेंटीमीटर, शॉर्टेस्ट साइड है दो सेंटीमीटर। देखिए ये आंसर नहीं, हम सपोज कर ले कि है भाई, चल ठीक है। तो ये इसका तीन मतलब थ्री टाइम्स है, तो टू का थ्री टाइम्स करो तो थ्री इंटू टू सिक्स, तो ये लॉन्गेस्ट वाला सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। और आगे क्या बोल रहा है कि जो थर्ड साइड है ना वो टू टाइम्स शॉर्टर है, मतलब दो सेंटीमीटर छोटा है किससे, बड़े वाले साइड से, ये वाले साइड से। तो आप इसमें टू माइनस करो तो देखो सिक्स माइनस टू कर दोगे तो ये क्या आ जाएगा, फोर सेंटीमीटर, ठीक है। कुछ ऐसे ही है, मतलब आपको क्या करना है, थ्री एक्स में माइनस टू कर देना है, तो आपका थर्ड साइड जो है वो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस टू। देखिए ये एक्स था तो हमने एक्स को माना कि चलिए भाई वो दो सेंटीमीटर है, ठीक है। तो लॉन्गेस्ट साइड क्या हो जाएगा, सिक्स सेंटीमीटर हो जाएगा। अब ये सिक्स सेंटीमीटर है, तो क्वेश्चन में क्या बोला था कि third side is two centimetre shorter than longest side, मतलब दो सेंटीमीटर छोटा है किससे, बड़े वाले साइड से। तो आपने इसमें दो दो माइनस किया तो सिक्स माइनस टू फोर बन गया, तो थर्ड साइड फोर सेंटीमीटर हो, ठीक है। तो हमने इस, तो ये तो हमारा एग्जाम्पल था, और ओरिजिनल में हमने इसे क्या माना, एक्स, लॉन्गेस्ट वाला साइड क्या है थ्री एक्स, तो आप इसमें से थ्री एक्स में से माइनस करोगे टू, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस टू, ठीक है। ये वाला हटा दो आप इसे, ठीक है। अब आप आगे पढ़ो, लॉन्गेस्ट है, if the perimeter of a triangle at least sixty one centimetre, और क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि पैरामीटर जो है, पैरामीटर जो है वो एटलीस्ट सिक्सटी वन सेंटीमीटर, मतलब एटलीस्ट का मतलब ग्रेटर देन इक्वल टू, मतलब कम से कम सिक्सटी वन, सिक्सटी वन से ज़्यादा भी होगा चलेगा, लेकिन सिक्सटी वन कम से कम होना चाहिए। ट्रायंगल का पैरामीटर कम से कम सिक्सटी वन होना चाहिए, सिक्सटी वन से ज़्यादा होगा तो चलेगा, कम नहीं होना चाहिए। तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, ग्रेटर देन इक्वल टू। अब हम बताओ ट्रायंगल का पैरामीटर क्या होता है। जैसे अगर ये कोई ट्रायंगल है, ठीक है, साइड ए बी सी है, तो इसका पैरामीटर क्या होता है, पैरामीटर होता है sum of all sides of a triangle. तो आप इनका सम कर दो, A plus B plus C, यही क्या हो जाएगा, इसका पैरामीटर हो जाएगा। तो आप इन सब, इन सब का सम कर दो, x plus three x, x plus three x plus three x minus two greater than equal to sixty one.
ठीक है, देखिए थ्री एक्स थ्री एक्स और एक्स सेवन एक्स, इस टू को इधर शिफ्ट करो, ये हो जाएगा sixty one plus two, seven x greater than equal to sixty three, ये नाइन बार में कैंसिल होगा तो x greater than equal to nine. ठीक है, अब देखो ये क्या बोल रहा है, नाइन से बड़ी, नाइन से बड़ा, तो सबसे लीस्ट क्या हो जाएगा, सबसे छोटा तो नाइन ही हो जाएगा। देखिए नाइन से बड़ा तो बहुत आएंगे, लेकिन नाइन जो होगा वो सबसे छोटा है। ठीक है, तो आप लिख सकते हो hence minimum, minimum length of the shortest side, shortest side is nine centimetre. ठीक है, अब पता नहीं आपको कितना समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर टेन, आप ये वाला क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अब देखो क्या बोल रहा है, how many litres of water will have to be added to eleven twenty five litres of, of the forty five percent solution of acid so that the resulting mixture will contain more than twenty five percent but less than thirty percent acid content. ठीक है, देखिए बोल क्या रहा है हमको, देखिए यहाँ से शुरू करते हैं, to eleven hundred twenty five litres of forty five percent solution of acid. इसका मतलब क्या है कि कोई सॉल्यूशन है, कोई सॉल्यूशन है, मान लेते हैं ये बीकर है, इसमें कोई सॉल्यूशन रखा हुआ है, बीकर में सॉल्यूशन रखा होता है। आप कभी भी केमिस्ट्री लैब जाओगे तो आप देखोगे कि सॉल्यूशन रखा हुआ है बीकर में। सॉल्यूशन बनता कैसे है? सॉल्यूशन दो चीज़ के मिक्सचर से बनता है, और आपको पता है कि एसिड में वाटर तो मिक्स रहता ही है। तो क्या बोल रहा है कि ये जो सॉल्यूशन है ना, ये इलेवन ट्वेंटी फाइव लीटर्स का सॉल्यूशन है, ठीक है, जिसमें फोर्टी फाइव परसेंट आपका एसिड है। क्या है? फोर्टी फाइव परसेंट एसिड है। ठीक है, अब आप देखो फोर्टी फाइव परसेंट एसिड है तो वाटर कितना होगा? ऑब्वियस सी बात है वाटर जो होगा वो फिफ्टी फाइव परसेंट होगा। ठीक है, अब आप इसमें बोल क्या रहा है, इसमें ये सॉल्यूशन में how many litres of water will have to be added. अब मतलब यहाँ पर एक और कंटेनर रखा होगा और इसमें प्योर इसमें वाटर होगा, सिर्फ वाटर, ये पूरा वाटर है, ठीक है। तो बोल रहा है ये वाटर जो है आप इस वाटर को इसमें कितना ऐड करोगे, कितना ऐड करोगे। देखिए how many litres of water, ये वाला water will have to added to this solution, ये वाला सॉल्यूशन में, सो that जो इसका जो रिजल्टिंग मिक्सचर है, ये वाला जो नया मिक्सचर बनकर आएगा, resulting mixture will contain more than 25% but less than 30% acid. तो ये जो है, ये जो है क्या है, रिजल्टिंग मिक्सचर है, रिजल्टिंग मिक्सचर, इसका जो एसिड परसेंटेज है, मतलब एसिड जो होगा वो क्या होगा, 25% और थर्टी पर, थर्टी परसेंट के बीच में होना चाहिए। इस रिजल्टिंग मिक्सचर का जो एसिड का, जैसे देखिए इसमें एटी एसिड क्या है, 45% है, तो जो बोल रहा है इसमें कि ये जो रिजल्टिंग मिक्सचर होगा ना उसमें एसिड 25% और 30% के बीच में होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, या फिर 25% से कम भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसमें कितना वाटर ऐड करोगे यही पूछ रहा है कि जो उसका एसिड परसेंटेज है वो ऐसा बन जाए। यहाँ पे 45% एसिड है, वहाँ यहाँ पर एसिड जो परसेंट है वो इसके बीच में आ जाए। तो हम सपोज कर लेते हैं कि हम एक्स लीटर वाटर जो है वो ऐड कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एक्स लीटर वाटर ऐड कर रहे हैं। तो ये सॉल्यूशन क्या बनेगा, आप देखो ये कितना था पहले, हम लिख लेते हैं। तो अब यहाँ थोड़ा सा लिख लो, let x litre, let x litre of water, x litre of water will have, will have added to one eleven hundred twenty five litre of forty five percent acid solution, ठीक है। तो मतलब इस सॉल्यूशन में हमने x कितना लीटर वाटर ऐड करा है भाई, x लीटर वाटर ऐड कर दिया, ठीक है। तो जो रिजल्टिंग मिक्सचर होगा उसमें कितने लीटर, ये जो सॉल्यूशन है वो कितना लीटर हो जाएगा जी। तो आप देखो इल-, पहले कितना था, 1125 था, आपने x लीटर वाटर और ऐड कर दिया, तो ये क्या होगा, प्लस एक्स, इतना लीटर ये सॉल्यूशन हो जाएगा। ये जो सॉल्यूशन है वो कुछ इतना हो जाएगा।
मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा था कि हमारे पास एक सॉल्यूशन है। कैसा सॉल्यूशन है? ऐसा है कि 1125 litre of 45% solution of acid. एक सॉल्यूशन है जो ये कितना लीटर है, तो 1125 लीटर है, जिसमें 45% एसिड है। क्या है? 45% एसिड है। तो इसमें वाटर कितना परसेंट होगा? ऑब्वियस सी बात है, 100 में से माइनस कर देंगे तो 55% वाटर हो जाएगा। अब आगे क्या बोल रहा था कि how many litre of water, अब हम यहाँ पर आ रहे हैं वापस से, how many litre of water will have to be added, हम इसमें कितना लीटर वाटर ऐड करें कि सो that, देखिए क्वेश्चन घुमा के दिया, ये वाला लाइन पहले हमने यूज करा, उसके बाद ये वाला लाइन हमने यूज करा, ठीक है। So that the resulting mixture, ये जो मिक्सचर बना ये वाला, देखिए हम वाटर ऐड करेंगे तो फिर हम नया सॉल्यूशन बन जाएगा, ऑब्वियस सी बात है बनेगा। तो हम जब नया वाटर ऐड किया तो ये रिजल्टिंग मिक्सचर बना। रिजल्टिंग मिक्सचर का जो एसिड है ना वो इसके बीच में होना चाहिए, एसिड परसेंटेज जो है वो इसके बीच में होना चाहिए, 25 और 30 के बीच में होना चाहिए। तो वही हमने लिखा है कि एसिड परसेंटेज जो है वो 30 और 25 से 30 के बीच में होना चाहिए, ठीक है। ये तो मान लिया कि हमको एसिड गिवन है, तो ये टोटल टोटल ये वाला जो टोटल सॉल्यूशन है वो कितना हो जाएगा? देखिए पहले था 1125, हम ऐसा सपोज कर लिए कि हमने एक्स लीटर वाटर ऐड करा, तो ये क्या हो जाएगा 1125 प्लस एक्स, ठीक है। I hope आपको ये वाला समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आप देखो, तो आप यहाँ लिखो टोटल मिक्सचर, टोटल मिक्सचर क्या हो जाएगा जी, टोटल मिक्सचर हो जाएगा 1125 प्लस एक्स लीटर। I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब सीधे according to question acid percentage, acid percentage किसके बीच में होना चाहिए? ये जो रिजल्टिंग मिक्सचर का जो एसिड परसेंटेज है, रिजल्टिंग मिक्सचर, रिजल्टिंग मिक्सचर का एसिड परसेंटेज वो क्या है जी, 25% से 30% के बीच में होना चाहिए। ऐसा क्वेश्चन बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा। अब देखो क्वेश्चन बोल रहा है मोर देन 25%, 25% से ज़्यादा लेकिन 30% से कम, मतलब रिजल्टिंग मिक्सचर का एसिड परसेंटेज इतना होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो एसिड है ना, तो एग्जैक्टली ये तो परसेंटेज में है, तो यहाँ पे हम एग्जैक्टली लिखेंगे क्या, 25% ऑफ किसका जी, ये वाला सॉल्यूशन कितना है, 1125 प्लस एक्स, ठीक है ना।
इस टोटल में 25% होना चाहिए। अगर हम सिर्फ 25% कर देते तो गलत हो जाता है। क्यों? देखिए ये 1125 लीटर का एक सॉल्यूशन है जिसमें इसका 45% एसिड है। इस सॉल्यूशन में 45% इसका मतलब 45% ऑफ 1125 जो है वो क्या है, उतना लीटर जो होगा वो एसिड होगा, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा 30% ऑफ 1125 प्लस एक्स, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा ये वाला मैंने क्या करा। देखिए यहाँ पर बोला तो है कि 25 और 30 के बीच में होगा एसिड कंटेंट, ठीक है, लेकिन टोटल मिक्सचर है क्या? टोटल मिक्सचर है आपका 1125 प्लस एक्स। इस 1125 प्लस एक्स का 25% जो है और इसका 30% जो होगा वो एसिड होना चाहिए। तो अगर हम वाटर की बात करें तो यहाँ पे वाटर क्या होना चाहिए? वाटर जो होगा वो आपका 65% और थर्टी पर सेवेंटी परसेंट के बीच में होगा, ठीक है। हमको ऐसे भी वाटर की बात नहीं करनी, हमको एसिड की बात करनी है, ठीक है। तो क्या होगा, 25% मतलब इसका, इस पूरे सॉल्यूशन का 25% हमारे पास जो है वो एसिड होना चाहिए। तो हमने इसका 25% कर लिया और इसका इधर 30% कर लिया। अब हम बीच में क्या लिखेंगे? बीच में ये जो अभी ये वाला बीच, देखिए ये तो रिजल्टिंग हो गया, रिजल्टिंग से पहले वाला बीच में आ जाएगा। तो बीच में क्या है जी, 45, हम एसिड का बात करते हैं, हम एसिड वाला लेंगे, हम वाटर की, वाटर का बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ एसिड का। 45% ऑफ 1125, ठीक है, 45% ऑफ 1125। और ये तो प्योर वाटर है, इसमें एसिड क्या है, एसिड इसमें 0% है। तो आप 0% ऑफ कुछ भी निकालो वो तो ज़ीरो ही होता है, इसलिए हम इसको नहीं लिख रहे, ठीक है। आपको ये वाला स्टेटमेंट पता नहीं समझ में आया कि नहीं, मैं लास्ट बार ट्राई करता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा कि ये जो सॉल्यूशन है वो कितना है, 1125 प्लस एक्स लीटर है, ठीक है। अब आप देखो इसका बोल क्या रहा था कि इसका जो एसिड परसेंटेज है ना वो 25% और थर्टी फाइव, थर्टी परसेंट के बीच में है, ठीक है। लेकिन हम डायरेक्ट 25 और 30% थोड़े लिख सकते हैं। आप सोच के देखो 25% किसका, ये पूरे सॉल्यूशन का 25%। अगर मैं बोलूँ ऐसे समझो कि रिजल्ट मतलब आपको तो पता है एग्ज़ाम क्या होता है, हंड्रेड मार्क्स के होते हैं। हंड्रेड मार्क्स में किसी का आया एट्टी परसेंट, एट्टी परसेंट का मतलब उसका नंबर क्या आया है, एट्टी परसेंट ऑफ हंड्रेड, मतलब eighty by hundred into hundred, मतलब उसका नंबर क्या आया है, एट्टी नंबर आया है। ठीक है, अब आपको समझ में आ जाएगा शायद। तो वही मैं बोल रहा हूँ कि उसका जो एसिड है ना वो ट्वेंटी फाइव परसेंट और थर्टी परसेंट के बीच में, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ ये, इस पूरे का ट्वेंटी फाइव परसेंट है वो, तो इसलिए हम ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ यहाँ पे लिख दिए और इसका थर्टी परसेंट लिख दिए, और यहाँ पे भी एसिड बीच वाला, तो ये दोनों का एसिड आ जाएगा। तो इसमें तो एसिड था नहीं, ये तो प्योर वाटर है, तो एसिड क्या था इसमें ज़ीरो परसेंट था, तो zero percent of anything is zero, तो इसलिए इसमें इसका हमने नहीं लिखा। और इसमें एसिड क्या है, इसमें एसिड जो है वो फोर्टी फाइव परसेंट था, तो फोर्टी फाइव परसेंट ऑफ इसका ये टोटल एसिड हो जाएगा। ठीक है, देखिए हमको बेसिकली टोटल एसिड की बात करनी थी, इसलिए हमने ना क्या करा, फोर्टी फाइव परसेंट ऑफ ये और इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ ये, तो हम ये टोटल जो है वो एसिड लीटर्स में आ चुके हैं। ठीक है, परसेंटेज आ जाएगा, लीटर में आ जाएगा। ठीक है, देखिए हम परसेंटेज में सॉल्व कर भी लेते हैं, लेकिन हमको क्या बोला है कि हमको एक्स लीटर, हमको लीटर में सॉल्यूशन चाहिए, इसलिए हमने देखिए एट्टी परसेंट तो आपके परसेंट में ना नंबर है, मुझे एग्जैक्टली नंबर जानना है, तो वो क्या है एट्टी है, तो आप उस परसेंट को हटाओगे ना, इस हंड्रेड का मतलब एट्टी परसेंट आप निकाल लोगे हंड्रेड का, तो वही हम यहाँ पे भी कर रहे हैं। हमको लीटर में सॉल्यूशन आंसर पूछा है, इसलिए हम इस परसेंट को हटा रहे हैं, कैसे ट्वेंटी फाइव परसेंट हम निकाल रहे हैं इस पूरे सॉल्यूशन का, तो हमको एग्जैक्ट लीटर मिल जाएगा। अगर आप देखो फोर्टी फाइव परसेंट इसका करोगे तो forty five percent of eleven twenty five, तो कुछ भी सॉल्व करके को, कोई मान लीजिए कोई लीटर आएगा, मान लीजिए इतना लीटर आया, ठीक है, तो ये तो लीटर में आया ना, ये तो लीटर में आया, और ये भी इस तरह से लीटर आएगा, तो आप जब सॉल्व करोगे तो आपको जब वैल्यू मिलेगी वो क्या होगा, लीटर में मिलेगा ना, इसलिए जैसे मैं फिर से, जैसे इसमें आया कुछ मान लीजिए कि फिफ्टी लीटर आया, मतलब इसमें फिफ्टी लीटर एसिड है, ठीक है। उसी तरह से अगर आपने इसको सॉल्व करा, ये वाला की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव लीटर, ये वाला की वैल्यू आ गई थर्टी लीटर, तो जो फिफ्टी लीटर मतलब टोटल टोटल होगा क्या कि लीटर। अब ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करते, अब हम इस चीज़ इसको सॉल्व करना है, ठीक है।
तो आप इतना समझ लो कि यहाँ पे लेटर लिखा हुआ था इसलिए हमने सॉल्व करके इसको लेटर मतलब परसेंट ऑफ लेके, मतलब 1125 plus x 25% of this जो भी हम निकालेंगे वो लेटर में आएगा इसलिए, ठीक है। अब आप सॉल्व करो इसको, तो 25% क्या होगा, ट्वेंटी परसेंट का मतलब परसेंट मतलब 100 आप नीचे मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो हो गया 25 बाई 100, ऑफ का मतलब इंटू, इंटू में दिस, ठीक है। फिर परसेंट का मतलब आप 100 से इसको डिवाइड कर रहे हो, ऑफ का मतलब इंटू मल्टीप्लाई, और 1125 less than equal to thirty by hundred into eleven hundred twenty five plus x, ठीक है। ये हो जाएगा twenty five eleven hundred twenty five plus x upon hundred less than equal to forty five into eleven twenty five upon hundred less than equal to thirty into eleven twenty five plus x upon hundred. अब देखो ये हंड्रेड, ये हंड्रेड, ये हंड्रेड सारा का कैंसिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा twenty five eleven twenty five plus x less than equal to forty five into eleven twenty five less than equal to thirty eleven twenty five plus x. अब देखो 5 से डिवाइड करोगे, ऐसा समझो कि आप 5 या कैंसिल कर रहे हो या फिर 5 से डिवाइड कर ले रहे हो। अगर आप एग्जाम में लिखोगे तो वहाँ लिखना डिवाइडिंग बाय 5, हम डायरेक्ट कैंसिल कर रहे हैं 5 9 6, तो हो जाएगा five into eleven twenty five plus x less than equal to nine into eleven twenty five less than equal to six into eleven twenty five plus x, ठीक है। अब देखो five into eleven hundred twenty five ये हो जाएगा five hundred six twenty five plus five x less than equal to nine को आप इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा one ten thousand one hundred twenty five less than equal to, आप इसको मल्टीप्लाई करो 6 से, ये हो जाएगा six thousand seven hundred fifty plus six x, ठीक है। अब आप देखो हम्म, जैसे minus x lies between minus a to a, तो आप इसको क्या लिखते हो, मतलब अगर हो x less than equal to a and x greater than equal to minus a, ठीक है, तो आप इस चीज़ को क्या लिखते हो, x lies between minus a to a, मतलब इस चीज़ को ऐसा लिखते हो। ये हमने mod of x less than equal to a वाली प्रॉपर्टी ली है, ठीक है। Mod of x less than equal to a हो तो ऐसे हम लिखते हैं और फिर बाद में हम इसको ऐसे भी लिखते हैं, ठीक है। तो आपके पास देखो ऐसा ही कुछ है, ये बन रहा है, मान लो आप ये बन रहा है ए और ये बन रहा है बी। तो आप हमेशा याद रखो जब भी x less than x lies between a to b होगा तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो, a less than x and x less than b, मतलब हम इसको ओपन करके ऐसे लिख सकते हैं, इसको इधर बीच में एंड और ये वाला इधर, ठीक है। I hope आपको ये वाला समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आप पहले इसको लिखो five five thousand six hundred twenty five plus five x less than equal to इतना, बीच में एंड और फिर ये वाला, देखिए पहले ये वाला लिखा, फिर बीच में एंड लगाया और ये वाला लिख दिया, ten thousand one hundred twenty five less than equal to six thousand seven hundred fifty plus six x, ठीक है। अब आप इसको इधर शिफ्ट करो, इसको इधर शिफ्ट करो तो क्या हो जाएगा, ten thousand one hundred twenty five minus five thousand six twenty five, ये क्या हो जाएगा, minus five thousand six twenty five, ये हो जाएगा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। आप इसको फाइव के टेबल से कैंसिल करोगे, ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड। तो x less than equal to nine hundred, ठीक है, x less than equal to nine hundred and इसको इधर शिफ्ट करो तो ten thousand one hundred twenty five minus six thousand seven hundred fifty greater than less than equal to six x, ठीक है। तो ये हो गया three thousand three hundred seventy five. अब आप देखो सिक्स एक्स को पहले लिखा है, इसको बाद में लिखा, तो साइन क्या होगा, चेंज हो जाएगा। आप ऐसे भी देखो ना, सिक्स एक्स तरफ साइन था, मतलब सिक्स एक्स तरफ है ना, ये देखो ये वाला चीज़ सिक्स एक्स तरफ, सिक्स तरफ कर दिया। अब आप इस चीज़ को सिक्स से डिवाइड करो, ये कुछ आएगा x greater than equal to five sixty two point five, ठीक है। तो एंड, एंड मतलब इंटरसेक्शन, इन दोनों का क्या करो आप इंटरसेक्शन ले लो, तो अब देखो नंबर लाइन से हो जाएगा क्लियर। यहाँ पर है फाइव, यहाँ पर है five six two point five और यहाँ पे है नाइन हंड्रेड। अब देखो ये बोल रहा है लेस देन इक्वल टू, ये दोनों नंबर इंक्लूड तो होंगे, ये बोल रहा है less than equal to nine hundred मतलब नाइन हंड्रेड के पीछे, तो ये गए। और ये बोल रहा है five sixty two point five के greater than equal to this, मतलब इसके आगे, तो ये हुआ, इन दोनों में कॉमन यही हुआ। तो आपका जो एक्स होगा वो lies between five sixty two point five से नाइन हंड्रेड। तो मतलब हम जो सॉल्यूशन होगा वो आप कितना ऐड करोगे, इसके बीच में, इसके बीच में लेटर्स में आप ऐड कर सकते हो। तो हम लिखना चाहें तो आप लिख देना नीचे, hence more than, more than five hundred sixty two point five litre but less than, but less than nine hundred litre can be added, can be added to 1125 liter of, liter of the 45% solution, acid solution, acid of solution। ठीक है, अब आपको क्लियर हो गया होगा क्यों हमने लीटर में इसको कन्वर्ट करा, ठीक है ना, इसीलिए क्योंकि हमको सॉल्यूशन लीटर में लिखना था, ठीक है। मतलब लीटर में मतलब आप ऐसे ही समझ लो ना कि आपके, आपको एट्टी परसेंट दे रखा था, लेकिन किसी ने बोला कि आप बताओ आपके नंबर कितने आए थे। अगर चलिए एट्टी परसेंट नहीं सेवेंटी नाइन परसेंट मान लेते, सेवेंटी नाइन परसेंट आया, आपसे पूछा आप बताओ एग्जैक्टली आपका नंबर क्या आया है जी, तो आप क्या करोगे, सेवेंटी नाइन परसेंट ऑफ हंड्रेड, मतलब हंड्रेड टोटल नंबर होता है, तो आप इसका सेवेंटी नाइन परसेंट ले लोगे, तो आप बता दोगे हाँ सेवेंटी नाइन परसेंट मतलब मेरा सेवेंटी नाइन नंबर आया, ठीक है। ठीक है, हमको पता नहीं ये वाला क्वेश्चन समझ में कितना आया।